नमस्का दोस्तों बहुत बहुत स्वागे था आपका ओके क्रेडिट में और एक बर फिर से आपके सामने मैं तबनना देकर आई हूँ एक बहुत ही बड़ी आप बिजनस आइडिया और इसे घर पर आप बहुत ही आसानी से शुरू कर सकते हैं महिलाओं के लिए बिजनस चला आ रहा है लेक बहुत अच्छा लगता है जब हम टीवी पर देखते हैं या फिर हमारे जो पूर्वज हैं हमारे दादा दादी नाना नानी बताते हैं कि किस तरह से पापड बनाये जाते थे और उसको छट पर रखके सुखाया जाता था बड़ा इंट्रेस्टिंग ल लिंक और साथ ही साथ बैल आइकन का बटन जरूर तबाईएगा तो चलिए आपको बताते हैं कि कैसे शुरू कर सकते हैं आप बनेना वैफर बनाने का बिजनस क्या है केले के वैफर यानि की केले से बने चिप्स आलू के चिप्स की तरह ही अब लोग केले के चिप्स का भी काम शुरू कर सकते हैं इस काम में आपको केले के पतले टुकडे करके कुरकुरे होने तक्टी फ्राइक करना पड़ता है ध्यान रहे कि केले इसमें कच्छे ही हूं केले की चिप्स को जातर साइड दश स्नाक या एपिटाइसर की तरह परोसा जाता है इसमें मूल रूप से केटे के चिप्स का उतबादन कर सकते हैं उन्हें खा सकते हैं या बेश सकते हैं इसमें जरी बूंट या अलगलग तारा के मसाले, चीज, सीज्टिन स्वंख शामिल है केले की चिप्स बिजनस के लिए मसीन के बैजरस स्बसे बनाने की मशीन आप ड़ी ही आसानी सेक्रीड सकते हैं अगर ऑनलाइन आपको यह मशीन नहीं मिल रही तो आप अपने नजबी की मार्केट में जाकर आसपास के शहर में यह मशीन खरीच सकते हैं आपको आसानी से यह मशीन दस से बारा हजार रुपए की मिल जाएगी अगर आप छोटे लेवल में इस काम को करना चाहते है तो आपके लिए 10 से 12 हजार तक की मशीन सही रहेगी लेकिन अगर आप इसे बड़े लेवल में करना चाहते हैं तो आपको मशीन के लिए 30 से 50 हजार रुपए खर्च करने पड़ेंगे मशीन के साथ ही आपको चिप्स बनाने के लिए कच्चे सामान की ज़रूर पड़ेगी अनुमान आपको ये सामान 5000 से लेकर 7000 तक असानी से मिल जाएगा अगर आप इसे अपने पास के होलसल मार्केट से लेंगे तो आपको इससे काफी जादा फायदा मिलेगा इसके लावा आपका बजट दूसरी चीजों पर भी निर्वर करता है यानि आप इसके लिए दुकान रेंट को लेना चाहते हैं या फिर खुद के घर पर ही इसे शुरू करना चाहते हैं इसके लावा करमचारियों की भड़ती करेंगे या खुद ही अपने परिबार के साथ मिलकर इस काम को शुरू करेंगे किसी भी बिजनस को करने के लिए बिजनसमैन को सही जगा की जरूरत होती है इसमें आपको केले की चिप्स बनाने वाली मशीन को रखने के लिए जाता चगा चाही होगी इसके साथ ही अपने प्रोड़क्ट को बनाने के लिए कच्चा सामान और तैयार कियेकर चिप्स के लिए जरूरी जगा यानि कुल मिलाकर आपको 4000 से लेकर 5000 स्क्वार फीट की जगा की जरूर पड़ेगी जिससे आप असानी से इस काम को कर सकेंगे आप चाहें तो अपने ही घर में इस काम को कर सकते हैं अगर आपके खर या घर के आसपास इतना स्पेस है तो आपके लिए ये सबसे अच्छी बात है लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो आप रेंट या फिर लीस में कोई जगा ले सकते हैं अगर आप ठीक ठाक लेवल में इस काम को करना चाहते हैं तो आपको शुरू में 5-7जार उपे तक वैफर बनाने के लिए कच्छा सामान मिल जाएगा इसके साथ ही आपको इसके लिए वैफर बनाने की मशीन और जगा की भी जरूर पड़ेगी खर्चे समान के लिए आप केले, तरह तरह के मसाले, तेल, नमक जैसे बेसिक समान की जरूरत पड़ेगी बनाना वैफर बनाने के लिए कुल खर्च जैसा कि हमने बताए कि आपको इस बिजनस में खर्च आपके प्रोडक्शन के आधार पर आएगा लेकिन एकनुमान के हिसाब से आप शुरू में 50 किलो केले के चिप्स बनाते हैं तो इस काम में कम से कम 120 दर्जन खर्चे केलों की जरूर पड़ेगी जो आपको अमुमन एक हजार रुपए के आसपास मिल जाएंगे 50 किलो चिप्स को तलने के लिए 12-15 लीटर तेल और 70 रुपए के हिसाब से आपका 1050 रुपए का खर्च आएगा अब चिप्स को बनाने के लिए मशीन के जरूर पड़ेगी और मशीन को चलाने के लिए आपको डीजल चाहिए जानकारी के लिए बता दें यह मशीन एक घंटे में 11 लीटर डीजल की खपत करती है अब एक लिटर डीजल 80 रुपए के हिसाब से 900 रुपए का पड़ जाएगा तरा-तरा के मसाले और नमक में आपका 150-200 रुपए लग जाएंगे और अगर हिसाब लगाएं तो 50 किलो के लिए के चिप्स तयार करने में आपको 32 रुपए तक खर्च करना पड़ेगा इसके बाद चिप्स को पाक करने में 70 रुपए तक आपको खर्च करने पड़ेंगे और अगर आप ऑनलाइन या किसी किराना स्टोर में इन चिप्स को 100 रुपए की लोग में बेशते हैं तो आपको 50 किलो चिप्स 5000 रुपए तक मिल जाएंगे अपने बिजनस की मार्केटिंग पर भी ध्यान दे किसी भी बिजनस को सफल बनाने के लिए आपको उसकी मार्केटिंग पर काफी ध्यान देने की जरूरत है आपको भी अपने वेफर के बिजनस को सफल बनाने के लिए ग्राकों का चेयन करना पड़ेगा यानि आपको जानना होगा कि आपकी target audience कौन है वैसे इस तरह के food business में आपको कम ग्राकों की दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता आजकल लोग खाने पीने के शौकीन है और इन चीजों को खाने के लिए अच्छे खासे पैसे भी चुका देते हैं बशर्ते आपका product अच्छा हो उसकी quality और quantity ग्राकों के हिसाब से होगी तो आपका business अच्छा चलेगा बनाना वैफर business के लिए license और registration आपको इस business के लिए license के लिए आवेदन करना पड़ेगा और संबंदित अधिकारियों से पंजी करना होगा इसके लिए सबसे पहले आपको अपने business को आरूसी और के साथ जोड़ना पड़ेगा इसके लिए आप proper ridership form को अपने business का registration यानी नाम चड़ाना पड़ेगा लेकिन अगर आप इस काम को बड़े पैमाने पर करता चाहते हैं तो आपको limited liability partnership की सिफारिश कर सकते हैं इसके साथ ही आप अपने नगर पालिका या नगर परिशत से trade license हासिल कर सकेंगे और अपने business को MSME के साथ register कराना ना भूलें बिजनस के लिए करमचारियों की भरती इसके लिए एक machine का operator जो केले की वेफर बनाने का काम करेगा इसके साथ ही एक करमचारी जो आपके प्रड़क्ट की चेकिंग और packaging की जिम्मेदारी संभालेगा आप जाएं तो इस काम के लिए महिला करमचारियों को भी न्यूक्त कर सकते हैं इसके लिए आपको दो ऐसी महिलाओं की ज़रूप पड़ेगी जो इस काम को आसानी से कर सकें साथ ही एक supplier जो market में आपका सामान बेशने जा सकें आप जाहें तो अपने working area के सामने छोटा सा stall या दुकान लगाकर अपने product को बेच सकते हैं इससे आपकी supply का खर्च और समय भी बच जाएगा और आपको profit भी जादा मिलेगा जहां तक बनाना buffer बनाने या production की बात है तो इन्हें बनाने की machine को चलाना काफी आसान है इसे किसी भी आदमी को केवल कुछ समय या कुछ घंटे की training के बाद असानी से समझाया जा सकता है और अगर automatic यानि महंगी machine लेते हैं तो आपका काम और भी असानी से और फटाफट हो जाएगा automatic machine से आपके करमचारियों का workload भी कम होगा यानि अगर production जादा हुआ तो आप जादा वेफर सप्लाइ कर पाएंगे और आपको मुनाफ़ाज जादा होगा फिर भी जब आप business बड़े स्थर पर करते हैं तो सिर्फ मशीनों से काम नहीं चल सकता इसके लिए आपको proper team की जरूरत होती है ऐसे में अप सवाल उठता है कि business के साथ-साथ आप अपने करमचारियों को कैसे manage करें तो इसके लिए आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है बस okay staff app install करें और अपने करमचारियों को और उनकी जिम्मेदारियों को आसानी से manage करें okay credit आपके लिए लाया है okay staff एक ऐसा एप जिसके जर्ये आप manage कर सकते हैं अपने staff की salary और attendance बहुत ही आसानी से okay staff काफी सारी local भाशाओं में उपलब्ध है जैसे कि हिंदी अंग्रेजी तमिलते लोगों आदी ये एप एक लाग से जादा लोगों द्वारा इस्तिमाल किया जाने वाला है और पूर्न का है भारत में निद्वित आप है अधिक जानकारिक लिए देखें और डाउनलोड क जाना शुरू हो सकता है और साथी साथ आप सरकार के जो मुस्कीम से लगुद्यों को लेकर और उसमें भी आप पैसा जो है वहां से भी लगा सकते हैं तो काफी जादा फायदे हैं आप इस पर विचार कर सकते हैं और बाकी आप अपनी महिनत से काम कीजिए लगन से काम और कुछ भी सवालों कमेंट सेक्शन पर जरूर लिखिए आपके बिजनस का सच्चा साथी